गुजरात में राज्यसभा की चार सीटों के लिए 19 जून को चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में क्रॉस वोटिंग नहीं हो, इसके लिए congress ने विधायकों को सिरोही के आबू रोड स्थित एक रिजॉर्ट में रखा है, जहाँ करीब तेईस विधायकों के ठहरने की सूचना है। लेकिन इसी बीच भाजपा ने आपदा अधिनियम के तहत लॉकडाउन के बावजूद नियमों का उल्लंघन कर विधायकों को रिजॉर्ट में ठहराने पर रिजॉर्ट संचालक के खिलाफ सदर थाने में मामला दर्ज करवाया है। उन्नीस जून को ये चुनाव होने वाला है। राज्यसभा का राज्यसभा की कुछ सीटों के लिए यहाँ पर चुनाव गुजरात से उम्मीदवार जो हैं, उन्हें विधानसभा उन्होंने उन्हें उन विधायकों को रिजॉर्ट में ठहराने का ये पूरा मामला रहा। हालाँकि भाजपा ने इस पर पलटवार करते हुए रिजॉर्ट संचालक पर एक मामला दर्ज करा है। रिजॉर्ट संचालक के खिलाफ सदर थाने में मामला दर्ज कराया गया। गुजरात के विधायकों को सिरोही के आबू रोड में रिजॉर्ट में ठहराने का मामला बताया जा रहा है कि तेईस विधायकों के यहाँ पर ठहरने की सूचना है। उन्नीस जून को ये चुनाव होने वाले हैं, उसी के चलते क्रॉस वोटिंग ना हो, इसी के चलते इन विधायकों को सिरोही के आबू रोड स्थित रिजॉर्ट पर ठहराया गया। लेकिन भाजपा ने पलटवार करते हुए रिजॉर्ट के संचालक पर आपदा प्रबंधन का उल्लंघन करने की गाइडलाइन की अवहेलना का आरोप लगाया है और उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करा है सदर थाने में। तो कहीं ना कहीं दोनों तरफ से अभी क्रॉस वोटिंग की यहाँ पर दुविधा बनी हुई है। दोनों ही सर, दोनों ही congress कहें या फिर bjp कहें, दोनों को ही अभी डर सता रहा है कि किसी भी प्रकार से हॉर्स राइडिंग और हॉर्स ट्रेडिंग यहाँ पर ना हो, किसी भी प्रकार से खरीद फरोख्त का यहाँ पर कोई भी इंतजाम ना हो, इसी के चलते विधायकों को रिजॉर्ट में ठहराया गया।